नमस्कार दोस्तों, मैं दिनेश कुमार पांडे Competition Community के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म के द्वारा शुरू किए गए MPPSC प्री के Crash Course में आप सबका स्वागत करता हूँ। और आज हम लोग MPPSC प्री के लिए जो Competition Community ने एक बहुत ही शानदार Crash Course जो शुरू किया है कि कम समय में बेहतरीन तैयारी का जो ये प्रयास है हमारा, और ये प्रयास हमें इसे हर हाल में सफल बनाना है। और सफलता ये तभी बनेगा जब आपको वो सारी चीज़ें मिलेंगी जो आपको जिस चीज़ की ज़रूरत है। आपको आपकी स्टडी में जो इस मटेरियल्स की ज़रूरत है, जिस टॉपिक्स में भी आपको डाउट है उस डाउट का सॉल्यूशन निकले, ये सारी सुविधाएँ हम आपको प्रोवाइड करवाएंगे। और ये हमारी एक तरीके से एक प्रयास है, एक छोटा सा प्रयास है कि हम आपको, हम आपकी जो MPPSC प्री के जो एग्जाम्स हैं उसमें जिस प्रकार के क्वेश्चन आते हैं, वो चाहे एमसीक्यू हो चाहे वो हमारा Crash Course हो, वो सारी चीज़ें हम आपको प्रोवाइड कराएं और आप उसको बेहतरीन तरीके से, अच्छे तरीके से स्टडी कर सकें। और इसी सिलसिले में आज मैं आपके सामने प्रस्तुत हुआ हूं। और मेरा नाम तो आप जानते ही होंगे, नाम मेरा दिनेश पांडे है। और आज मैं आप लोग को MPPSC प्री में इकोनॉमिक्स लेकर के आया हूं। और इकोनॉमिक्स के Crash Course का आज एक पहला टॉपिक है औद्योगिक क्षेत्र, इंडस्ट्रियल सेक्टर, उसको लेकर के मैं आज आपसे, मतलब आज हम लोग उसको लेकर के स्टडी करेंगे। ठीक है, ओके। देखिए, इस औद्योगिक क्षेत्र के लिए मैं एमसीक्यू भी बना रहा हूं और वो आपको क्या करेगा, यहाँ पर प्रॉफिटेबल करेगा। प्रॉफिटेबल क्या करेगा, मतलब कि पहले हम उसके बारे में डिटेल पढ़ लेंगे और उसके बाद फिर हम उसके एमसीक्यू सॉल्व करेंगे। ठीक, तो इससे क्या होगा कि एक बार हमें वो नॉलेज मिल जाएगा कि कैसे हमें पढ़ना है, और दूसरा फिर हम उसके एमसीक्यू जब सॉल्व करेंगे तो उसी उसी प्रकार के क्वेश्चन बनते जाएंगे, तो वो हमसे आसानी से क्या हो जाएगा, चैप्टर भी हमें समझ में आ जाएगा और उसके एमसीक्यू भी हमसे सॉल्व हो जाएंगे। ठीक है, तो चलिए शुरुआत करते हैं। पहला हमारा जो लेसन है वो है इंडियन इंडस्ट्रीज एरिया। देखो यहाँ पर लिखा है भारत औद्योगिक क्षेत्र। भारत औद्योगिक क्षेत्र नहीं होता है, भारत औद्योगिक क्षेत्र होता है। ठीक, क्या होता है, औद्योगिक। तो थोड़ा सा मिस्टेक है यहाँ पर, औद्योगिक क्षेत्र। तो अब मिस्टेक ऐसा है कि बड़े-बड़े शहरों में छोटी-छोटी गलतियां होती रहती हैं, तो ये छोटी सी गलती है, ओके, ठीक है। मेन उस पर फोकस नहीं करना है कि वो औद्योगिक लिखा है तो हम उसको औद्योगिक कर दिए हैं तो कोई बड़ा मुद्दा नहीं है ये। बस वही याद रखिए कि बड़े-बड़े शहरों में छोटी-छोटी गलतियां होती हैं, तो ये बड़ा शहर है तो बड़े शहर में छोटी सी गलतियां तो होंगी। ठीक, क्लियर। मेन है इंडियन इंडस्ट्रियल एरिया, भारतीय औद्योगिक क्षेत्र, आज ये हमारा टॉपिक है। ठीक है, और आज हम इसी को क्या करेंगे, पढ़ेंगे। तो सबसे पहले तो ये याद रखो उद्योग बोलते किसको हैं, ठीक है, किसे कहा जाता है उद्योग, क्लियर। उसके बाद फिर हम चर्चा करेंगे औद्योगिक नीति पर, जहां से क्वेश्चन आते हैं, ठीक। तो एक एक टॉपिक को उठा करके एक एक टॉपिक को हम लोग अच्छे से स्टडी करेंगे और उसको क्या करेंगे हम लोग, उसके बारे में पूरा इंफॉर्मेशन लेंगे और उसके एमसीक्यू भी सॉल्व करेंगे हम। तो सबसे पहले तो उद्योग क्या होते हैं ये आपको पता होना चाहिए। इंडस्ट्री क्या होती है? तो उद्योग वह क्षेत्र होता है जहां किसी नई आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए नए नए उत्पादक या नए नए उत्पाद प्रोडक्शन प्रोडक्ट या नई सेवाओं का सृजन किया जाता है, नया नया कोई उत्पाद या नई सेवाएं बनाई जाती हैं, ठीक। जब हमें किसी चीज की आवश्यकता होती है, ठीक, तो उस आवश्यकताओं की पूर्ति करने के लिए इंडस्ट्री द्वारा, उद्योगों द्वारा उस प्रोडक्ट को या उस सर्विस या उस सेवा को बनाया जाता है, जो इतनी गुणवत्तापूर्वक होते हैं, क्वालिटी वाले होते हैं, जो हमें सस्ते दामों में क्या हो जाते हैं, प्राप्त हो जाते हैं। और जब हमें सस्ते दामों में प्राप्त होते हैं तो ये क्या होता है, इससे व्यक्ति के जीवन स्तर ऊंचा होता है। तो उद्योग क्या होते हैं कि आवश्यकताओं की पूर्ति करने का एक माध्यम है कि हमें मान लो किसी चीज की आवश्यकता है, जैसे प्राचीन समय में, प्राचीन समय में हम आवश्यकता थी किसकी, कपड़ों की। आदि मानव जो थे वो जंगल में घूमते थे, पत्ते वत्ते पहनते थे, ठीक। तो पत्ते वत्ते पहनते थे, समय थोड़ा सा बदला, तो अब जरूरत पड़ेगी किसकी, कपड़े की। तो कपड़े की हमें आवश्यकता हुई तो हमने क्या बनाया, कपड़ा बनाया। तो जब किसी चीज की आवश्यकता होती है और उस आवश्यकताओं की पूर्ति करने के लिए जब कोई वस्तु या कोई भी प्रोडक्ट बनाया जाता है तो वह बनाते हैं किसके द्वारा, उद्योगों के द्वारा, इंडस्ट्री के द्वारा वो चीज बनाई जाती है। और वो इतनी गुणवत्तापूर्वक होती है कि हमें वो सस्ते दामों में मिल जाती है और हमारी आवश्यकताओं की पूर्ति हो जाती है। तो आवश्यक वस्तु की पूर्ति करने के लिए बना था क्या, उद्योग। और इसी उद्योग को लेकर के समय समय पर भारत में भी अलग अलग क्या बनाए गए, नियम कानून बनाए गए। तो उद्योग क्या करता है, हमारी आवश्यकताओं की, नई आवश्यकताओं की पूर्ति करता है। जब हमें किसी नई चीज की आवश्यकता पड़ती है तो उसकी वो क्या करता है, पूर्ति करता है, ठीक। तो ये पता चल गया उद्योग क्या होता है। दूसरा अब यहाँ पर एक टॉपिक ये है औद्योगिक नीति, ठीक, उद्योगों से रिलेटेड नीति। देखो, जब भारत में दूसरी पंचवर्षीय योजना आई थी, जो दूसरी पंचवर्षीय योजना का कार्यकाल था 1956 से लेकर के 61 तक, तो दूसरी पंचवर्षीय योजना में क्या किया गया था कि मेन फोकस रखा गया था उद्योग पर, मतलब उद्योगों के विकास के लिए काम करने की बात कही गई थी। और इसी विकास करने की बात, मतलब काम करने की बात कहने के लिए यहाँ पर पहली बार भारत की पहली औद्योगिक नीति आई। वैसे तो हम काउंट करते हैं तो टोटल पांच औद्योगिक नीति है, 1948, 1948, 1956, 77, 80, 90, 91, ठीक, छह। मगर पढ़ा जाता है 1948 को, 1956 को, मतलब पहला, दूसरा, ये तीसरा, ठीक, और उसके बाद ये चौथा, ये चार मेन है। 48, 56, 77 और 91, ये चार मेन है। वैसे बोला जाता है 80 और 90 को भी काउंट किया जाता है, मगर वो इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। मेन है चार, और आज हम लोग इन्हीं चार औद्योगिक नीति को, इंडस्ट्री पॉलिसी को स्टडी करेंगे, ठीक है, क्लियर। तो उद्योग क्या होते हैं पता चला, तो उद्योग क्या होंगे कि नई आवश्यकताओं की पूर्ति करने का एक माध्यम है, ठीक। भारत जब आजाद हुआ 1947 में, तो यहाँ पर हमें दो चीज की आवश्यकता थी। एक तो व्यक्तियों को रोजगार देने की आवश्यकता थी और दूसरा था हमें अपने लोगों को फैसिलिटी या सुविधाएं देने की आवश्यकता थी। तो इन दोनों आवश्यकताओं की पूर्ति करना हमारे लिए कंपलसरी था। यहीं पर क्या था कि विश्व में इकोनॉमिक्स के दो टाइप थे, मतलब अर्थव्यवस्था के दो प्रकार थे, एक पूंजीवादी अर्थव्यवस्था और एक समाजवादी अर्थव्यवस्था, ठीक। हम जब आजाद हुए तो हमने सबसे पहले क्या किया कि हमने पहला, एक तो पहली औद्योगिक नीति लाई, ए, पहली औद्योगिक नीति लाई कब, 1950, ए, 1948 में। और 1948 में जब हमने पहली औद्योगिक नीति लाई तो यहाँ पर हमने अपने इकोनॉमिक्स का, अपनी अर्थव्यवस्था का स्वरूप निर्धारित किया कि हमारी अर्थव्यवस्था का स्वरूप क्या होगा, ठीक। क्यों? क्योंकि उस समय विश्व में दो प्रकार की अर्थव्यवस्था थी, इकोनॉमिक्स थी, एक तो पूंजीवादी कैपिटलिज्म और एक था समाजवादी सोशलिज्म। तो कैपिटलिज्म क्या है, वो फोकस करता है किस पर, प्रॉफिट पर। वो बोलता है पैसे कमाओ, पैसे कमाओगे तो अपने आप ही व्यक्तियों को सुविधाएं मिल जाएगी। मतलब वो ह्यूमन फैसिलिटी पर फोकस नहीं कर रहा था, वो केवल और केवल प्रॉफिट पर, पैसे पे फोकस करता है। जैसे प्राइवेट सेक्टर, प्राइवेट सेक्टर का मुद-, म-, मतलब मकसद ही ये होता है क्या चीज, कि वो प्रॉफिट कमाए, पैसे पे फोकस ज्यादा होता है उसका। मगर यहाँ पर एक और इकोनॉमिक्स थी, वो थी सोशलिज्म या वो था समाजवादी। समाजवाद जो अर्थव्यवस्था था वो ये बोलता है कि नहीं, लोगों को फैसिलिटी दो, सुविधाएं दो। आप लोगों को सुविधाएं दोगे तो अपने आप ही अपनी सुविधाओं के साथ वो पैसा कमाने लग जाएंगे। जैसे गवर्नमेंट सेक्टर, गवर्नमेंट सेक्टर में सुविधाएं बहुत है, पैसा तो है ही, पैसा तो है ही, मगर उसके साथ साथ क्या है, सुविधाएं भी हैं। तो प्राइवेट सेक्टर में सुविधाएं कम, पैसा ज्यादा, वो प्रॉफिट पे फोकस करता है। और जो गवर्नमेंट सेक्टर है वो सुविधाएं ज्यादा और पैसा भी ज्यादा ही बोलेंगे उसको, कम तो बोलेंगे नहीं, क्योंकि सामान्यतः लोग गवर्नमेंट जॉब करने के लिए हम पढ़ाई कर रहे हैं। जैसे आप अभी अगर वीडियो देख भी रहे, देख रहे हैं और उसको पढ़ रहे हैं तो mppsc का एग्जाम देना है आपको, तो mppsc का एग्जाम मतलब आपको गवर्नमेंट जॉब करना है। तो मैं ये तो नहीं बोल सकता कि नहीं गवर्नमेंट सेक्टर में पैसा कम है और सुविधाएं ज्यादा है, नहीं, वहां तो दोनों ही ज्यादा है, क्योंकि हम पढ़ उसी ले रहे हैं कि हमारा एक क्या नाम है, इनकम सिक्योर हो जाए, ठीक है, क्लियर। तो दोनों तरीके से है वहां पर, ठीक है। मगर ये समाजवादी की बात कर रहा हूं मैं, ठीक, यहाँ पर उसको गवर्नमेंट जॉब में इंक्लूड नहीं करना, मैं समाजवादी की बात कर रहा हूँ, ठीक है। हम जब आजाद हुए तो हमें तो पैसे की भी जरूरत थी ठीक, और हमें लोगों को सुविधाएं भी देना था, मतलब हमको पैसा भी कमाना था और अपने लोगों को सुविधाएं भी देना था। तो हमने क्या किया कि हमने पहली औद्योगिक नीति जिसे प्रस्तुत किया था औद्योगिक मंत्री श्यामा प्रसाद मुखर्जी ने, उस समय भारत के प्रधानमंत्री थे पंडित जवाहरलाल नेहरू, और उन्हीं के समय में ही भारत की पहली औद्योगिक नीति आई और जिसमें हमने अपनी अर्थव्यवस्था का स्वरूप निर्धारित किया। मुख्य फोकस हमारा अर्थव्यवस्था का स्वरूप था और हमने किस स्वरूप को अपनाया? हमने मिश्रित स्वरूप को अपनाया। हमने कहा कि हम लोगों के लिए सुविधाएं भी रखेंगे और हमको पैसा भी कमाना है, तो हमने दोनों को मिक्स कर दिया। और जब दोनों को मिक्स किया तो अर्थव्यवस्था का एक नया स्वरूप आया जिसे बोला जाता है मिश्रित अर्थव्यवस्था, या इसी को बोला जाता है मिक्स्ड इकोनॉमिक्स। ठीक है, तो पहली औद्योगिक नीति में क्या आया? हमारी अर्थव्यवस्था का स्वरूप निर्धारित हुआ। इसके साथ ही साथ उद्योगों के विकास की नींव रखी गई, मतलब उद्योगों के लिए काम किया गया। क्या किया गया? काम किया गया कि कैसे उद्योग को आगे बढ़ाना है, ठीक, और कैसे उद्योगों के लिए वर्क करना है। यहीं पर हमने ह्यूमन कॉटेज इंडस्ट्रीज पर भी फोकस किया और यहीं पर हमने फॉरेन इन्वेस्टमेंट पर भी फोकस किया। बट फॉरेन इन्वेस्टमेंट पर मतलब विदेशी निवेश का फोकस हम जरूर कर रहे थे, मगर सारा का सारा कंट्रोल इंडियंस पे था, मतलब ये हार्ड प्रोसेस था। तो हम एक तरीके से ये बोल सकते हैं, मगर ये ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं था। सबसे इंपॉर्टेंट काम ये था कि पहली औद्योगिक नीति के तहत अर्थव्यवस्था का स्वरूप निर्धारित किया गया और ये स्वरूप था आपका मिक्स्ड इकोनॉमिक्स। ठीक, क्लियर। इसके बाद आई हमारी दूसरी औद्योगिक नीति, दूसरी औद्योगिक नीति आई। ठीक, तो दूसरी औद्योगिक जो नीति थी इसका मुख्य उद्देश्य, इसका भी मुख्य उद्देश्य था उद्योगों का विकास करना। तो दूसरी औद्योगिक नीति के तहत इस, इस औद्योगिक नीति को पेश किया था महालनोबिस ने। महालनोबिस वह व्यक्ति है जिन्होंने हमारा दूसरा पंचवर्षीय योजना भी पेश किया। यही महालनोबिस ही थे जिनके जन्मदिन पर हम मनाए जा, हम मनाते हैं विश्व राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस मनाते हैं 26 जून को। ठीक, इन्हीं के लिए, इन्हीं के मतलब जन्मदिन पर हम लोग मनाते हैं सांख्यिकी दिवस मनाते हैं। इन्हीं महालनोबिस ने क्या किया था कि दूसरी औद्योगिक नीति पेश की थी। ठीक, और इस समय भी भारत के प्रधानमंत्री थे जवाहरलाल नेहरू थे। ये जो औद्योगिक नीति था इसे पूरी औद्योगिक नीति का मैग्ना कार्ट कहा जाता है। मैग्ना कार्ट इसलिए कहा जाता है क्योंकि ये औद्योगिक नीति क्या की कि हमारे उद्योग को एकदम बहुत तीव्र गति से आगे बढ़ा दी। क्या क्या काम हुआ? पहला काम, पहला ये था कि यहाँ पर लाइसेंस देने की प्रक्रिया प्रारंभ की गई। क्या की गई? लाइसेंस देने की प्रक्रिया प्रारंभ की गई। उद्योगों के लिए लाइसेंस रखे गए। 256 उद्योगों को शामिल किया गया था लाइसेंस प्रक्रिया में। कितना? दो छप्पन। तो 256 उद्योगों के लिए लाइसेंस किया गया। यहाँ पर कुछ उद्योग गवर्नमेंट अपने आप में मतलब अपने कंट्रोल में रखी थी। तो टोटल सत्रह उद्योग गवर्नमेंट क्या की अपने आप पे मतलब अपने में रखी, कंट्रोल में रखी। सार्वजनिक और निजी क्षेत्र को मिलाकर के कुल बारह उद्योग आरक्षित किए गए। सत्रह उद्योग मतलब कंपनी मतलब कंप्लीट सत्रह उद्योग गवर्नमेंट के हाथ में थे और बारह उद्योग जो थे वो गवर्नमेंट सेक्टर और प्राइवेट सेक्टर दोनों के मिक्सअप रूप में, इसे बोला जाता है पब्लिक सेक्टर कंपनी, सार्वजनिक उपक्रम की कंपनियां उनमें इंक्लूड थी। ठीक, यहाँ पर हैवी इंडस्ट्रीज भी शुरुआत हुआ। भारत में बड़े-बड़े हैवी इंडस्ट्रीज लगाए गए जिसमें चार प्रमुख थे। एक था आपका भिलाई स्टील प्लांट रूस के सहयोग से, दूसरा था दुर्गापुर स्टील प्लांट ब्रिटेन के सहयोग से पश्चिम बंगाल, तीसरा था राउरकेला स्टील प्लांट उड़ीसा, ये था आपका जर्मनी के सहयोग से, और चौथा था बोकारो स्टील प्लांट झारखंड, ये था आपका रूस के सहयोग से। तो चार बड़े-बड़े हैवी इंडस्ट्रीज स्थापित हुए। ठीक, उद्योग के लिए लाइसेंस देने की प्रक्रिया प्रारंभ हुई। सत्रह उद्योग जो थे वो गवर्नमेंट सेक्टर के कंट्रोल में थे और बारह उद्योग गवर्नमेंट और प्राइवेट दोनों के हाथ में थे। ठीक, यहीं पर ही कुटीर उद्योगों को भी बढ़ावा देने की बात कही गई और एक बार फिर से, और फिर से यहाँ पर विदेशी निवेश को भी बढ़ावा देने की बात की गई, मगर उसे इंप्लीमेंट नहीं किया गया। अभी भी कंट्रोल किसके हाथ में था? सरकार, मतलब भारतीयों के हाथ में ही था। मेन फोकस किस पे कि पहला उद्योगों के लिए लाइसेंस देना स्टार्ट, दूसरा हैवी इंडस्ट्रीज बनी। ठीक, कौन सी हैवी इंडस्ट्रीज बनी? तो भिलाई स्टील, भिलाई स्टील प्लांट किसके सहयोग से? रूस के सहयोग से छत्तीसगढ़ में, राउरकेला आपका उड़ीसा में जर्मनी के सहयोग से, बोकारो झारखंड रूस के सहयोग से, और दुर्गापुर स्टील प्लांट पश्चिम बंगाल ब्रिटेन के सहयोग से। ये चार बड़े-बड़े क्या हुए? उद्योग स्थापित हुए। ठीक है ना, ओके। तो पहला औद्योगिक नीति 48, दूसरी औद्योगिक नीति 56। ज्यादा ध्यान नहीं देना है, सिर्फ इतना याद रखना है कि क्या क्या हुआ। क्लियर? ठीक, अब इसके बाद क्या हुआ कि तीसरी औद्योगिक नीति आई। मगर जब तीसरी औद्योगिक नीति आई उससे पहले यहां पर क्या हो गया, भारत में चुनाव हो गया। अब भारत में जब चुनाव हुआ तो पहली बार गैर कांग्रेसी मोरारजी देसाई भारत के प्रधानमंत्री बने। पहले व्यक्ति थे वो जो गैर कांग्रेसी थे और भारत के क्या बने, प्रधानमंत्री बने। यहां पर जब दूसरी औद्योगिक नीति के तहत उद्योग क्षेत्र, उद्योग एरिया बहुत तेजी से विकसित हो रहा था, तो यहां पर मोरारजी देसाई ने एक गलती कर दी। उन्होंने क्या किया कि उन्होंने इंपोर्ट एक्सपोर्ट पर बैन लगा दिया। वो बोलते हैं कि ना कोई चीज बाहर जाएगा और ना कोई अंदर आएगा, जो भी खाना पीना है यहीं खाओ, जो बनाना बनाना है सब यहीं बनाओ, यहीं पर यूज करो, यहीं पर सब कुछ करो, कहीं भेजने की जरूरत नहीं है।
अब वैसे भी जनसंख्या इतनी थी कि हमें जरूरत पहले अपनी थी कि हमें अपनी जरूरतों को पहले पूरा करना था, बाद में हम दूसरों को देखते ना, ठीक। और इंसान की ये फितरत ही है क्या कि पहले वो अपना देखता है, बाद में किसी और का देखते हैं ना, ठीक, क्लियर होता है, होता है, ये होता है कि इंसान पहले अपने बारे में सोचता है कि मेरे को पहले प्रॉफिट हो। वो बोलते हैं ना हम, जैसे अभी तैयारी कर रहे हैं हम लोग, तो किस क्षेत्र में जाना है हम लोग को? लोक सेवा आयोग के क्षेत्र में जाना है, ठीक। तो लोक सेवा आयोग के क्षेत्र में जाना है मतलब हमको गवर्नमेंट सेक्टर में जाना है, मतलब हमें प्रशासनिक कार्य करना है, हमें डिप्टी कलेक्टर बनना है, डीएसपी बनना है, ठीक। किसी से पूछो तो आंसर ये होता है कि मुझे समाज की सेवा करनी है। होता है, करते होंगे समाज की सेवा, कोई गलत बात नहीं है, मगर क्या वास्तविक रूप से वो समाज की सेवा करते हैं कि सिर्फ और सिर्फ क्या है, एक तरीके का सिर्फ बोला जाता है बस, ठीक। दस परसेंट होते हैं जो बोलते हैं वो करते हैं, वो ईमानदार होते हैं, जो ईमानदारी से अपना काम करते हैं, ठीक, और ईमानदारी से ही आगे बढ़ते हैं। वो एक ठोक शायरी है, यहाँ पर एक ठोक शायरी आप लोग को सुनाता हूँ, बहुत ही अच्छी शायरी है, हो सके आप लोग को पसंद आए, ठीक है ना। मगर थोड़ा सा वो अलग ट्रैक वाला शायरी है, ठीक। जैसे अभी मैंने बोला ना कि हम बोलते हैं कि हमें सिविल सर्विस में जाना है, ठीक है, हमें समाज की सेवा करनी है, तो क्या वास्तव में समाज की सेवा करनी है इसलिए सिविल सर्विस में जा रहे हो? तो वास्तव वाला मैटर को लेकर के एक शायरी है, और शायरी ये है कि जिसके इश्क में तुम 24 घंटे मशरूफ हो, जिसके इश्क में तुम 24 घंटे मसरूफ हो, वो केवल तुम्हारी है, इसका कोई प्रूफ हो? हम्म, सही बात है कि जिसके पीछे 24 घंटे आप पागल हो, वो सिर्फ केवल तुम्हारी है, इसका कोई प्रूफ हो? ठीक, तो बात वही है वास्तविकता को लेकर के कि वास्तविकता जाननी जरूरी है कि वास्तविकता क्या है, ठीक है, वो होते रहेगा। और उम्मीद करूंगा कि आप लोग वास्तविक रूप से समाज की सेवा करें, जिस चीज को लेकर के आप चल रहे हैं उसको लेकर के वास्तविक रूप से समाज की सेवा करें। तो हम टॉपिक पे आते हैं। तो ये था कि दूसरी औद्योगिक नीति में जब उद्योग क्षेत्र आगे तेजी से बढ़ गया था तो यहां पर क्या हुआ, मोरारजी देसाई ने, मोरारजी देसाई ने तीसरी औद्योगिक नीति लाई जो थी हमारी अर्थव्यवस्था के लिए बहुत ही खतरनाक, बहुत ही खतरनाक थी वो। और खतरनाक वो इसीलिए थी क्योंकि यहां पर आयात निर्यात, इंपोर्ट एक्सपोर्ट बंद कर दिया गया। और जब जब किसी देश में इंपोर्ट एक्सपोर्ट को बंद किया जाता है तो ऐसी अर्थव्यवस्था कहलाती है क्लोज इकोनॉमिक्स या बंद अर्थव्यवस्था। तो यहां पर बंद अर्थव्यवस्था आई और बंद अर्थव्यवस्था के साथ ही हमारी अर्थव्यवस्था धीरे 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 नीचे गिरती चली गई।
तो तीसरी औद्योगिक नीति का मेन उद्देश्य था बंद अर्थव्यवस्था, क्लोज इकोनॉमिक्स, जिसमें आयात और निर्यात, इंपोर्ट एक्सपोर्ट पर क्या कर दिया गया, बैन लगा दिया गया। ठीक, पहली में अर्थव्यवस्था का स्वरूप आया, दूसरी में लाइसेंस सिस्टम शुरू किया गया और हैवी इंडस्ट्रीज स्टार्ट हुई, कोटा कॉटेज इंडस्ट्रीज को बढ़ावा मिला, विदेशी निवेश को बढ़ावा मिला। तीसरी औद्योगिक नीति में क्या हुआ कि क्लोज इकोनॉमिक्स आ गई, अर्थव्यवस्था पर बंद अर्थव्यवस्था आई और यहाँ से इंपोर्ट एक्सपोर्ट बंद हो गया। अब जब तीसरी अर्थव्यवस्था चली गई तो धीरे धीरे समय आगे बढ़ा और यहाँ पर एक और अर्थव्यवस्था आई, मैं उसको चौथी नहीं बोलूंगा मगर 1980 की औद्योगिक नीति जरूर बोलूंगा। अब जब 1980 की औद्योगिक नीति की बात आने लग गई तो यहाँ पर क्या होने लग गया, यहाँ पर बात यह आने लग गई कि अब क्या होगा। मतलब अब क्या होगा कहने का मतलब क्या था, अब क्या होने कहने का मतलब क्या था कि ये था कि हमने आयात निर्यात को तो बंद कर दिया है, तो अब कितना खाओगे। अगर मान लो आपके घर में खाना बन रहा है और आपने बोला है कि नहीं मैं इसको बाहर नहीं फेंकूंगा, इसको हमारे घर के लोग ही खाएंगे, एक दिन बचा, दो दिन बचा, सामान बचते गया, कब तक उसको कलेक्ट करके रखोगे? एक ना एक दिन तो आपको उसको बाहर फेंकना पड़ेगा, या नहीं फेंकोगे तो सड़ जाएगा वो। तो यही परिस्थिति आ गई थी हमारे साथ कि सामान तो हो गया ज्यादा, खाने वाले कम हो गए। अब यहाँ पर क्या हो गया, और एक तरीका ये हो गया कि सामान भी कम हो गया और खाने वाले ज्यादा हो गए, प्रोडक्शन ही नहीं हो रहा था। तो अर्थव्यवस्था ऐसी आ गई थी कि एकदम लो होती जा रही थी, डाउन होती जा रही थी, धीरे धीरे नीचे गिरती जा रही थी। अब जब 1980 का समय आया तो यहाँ पर क्या किया गया कि अब ये सोचा गया औद्योगिक नीति जरूर बोलते हैं इसको, मगर यहाँ पर चौथी औद्योगिक नीति नहीं बोला जाएगा, सिर्फ ये बोला जाएगा 1980 की औद्योगिक नीति। यहाँ पर क्या किए हम, यहाँ पर परिवर्तन हुआ और मेन क्या था, घरेलू, मेन मुद्दा क्या था, घरेलू नियंत्रण हटाने की आवश्यकता। घरेलू नियंत्रण कहने का मतलब मैंने बताया ना, इंपोर्ट और एक्सपोर्ट, जिस पर बैन लगा हुआ था बंद अर्थव्यवस्था के कारण, उसको हटाने की जरूरत थी अब कि पूरा का पूरा कंट्रोल हमारे ऊपर है, तो अब इसको हटाने की जरूरत पड़ गई थी क्योंकि कुछ चीज बाहर ही नहीं जा पा रहा था। मगर क्या हुआ, यहाँ पर जब इस चीज की महसूस किया गया तो या इसको लेकर के बाकी धीरे धीरे समय आगे बढ़ा और परिस्थितियां ऐसी आ गई थी कि हम कि हमारे देश में वित्तीय आपातकाल की स्थिति उत्पन्न हो गई थी। वित्तीय आपातकाल, फाइनेंशियल इमरजेंसी की कंडीशन आ गई थी। और हमें चूंकि देखो फाइनेंशियल कंडीशन कभी नहीं लगेगा भारत में, कभी नहीं हो सकता, वो संविधान में जरूर है आर्टिकल 360 में, बट वो भारत में कभी नहीं लग सकता और ना कभी ऐसी स्थिति आएगी, ठीक। मगर उस समय ये कंडीशन उत्पन्न हुई थी, स्थिति ऐसी आ गई थी कि हमें कहीं ऐसा ना करना पड़े कि हमें फाइनेंशियल इमरजेंसी लगाना पड़े। फाइनेंशियल इमरजेंसी ये होता है कि उसमें राष्ट्रपति को छोड़ करके बाकी सबका अकाउंट सीज हो जाता है, ये कंडीशन आ जाती है। ठीक, पता चला खाना खा रहे हैं और पता चला कि भारत में फाइनेंशियल इमरजेंसी लग गई, गया पैसा ही गया, ठीक, होटल में पैसा ही गया फिर। तो ये कंडीशन होती है फाइनेंशियल इमरजेंसी में, तो तो कभी नहीं लगेगा, मगर स्थिति उत्पन्न हुई थी। तो यहाँ पर क्या किया गया था कि हमने अपना सोना विदेशों में गिरवी रखा और अपनी अर्थव्यवस्था को ऊंचा उठाने के लिए प्रयास किए। इसी प्रयास को लेकर के एक व्यक्ति आया भारत में, एक नहीं बोलेंगे दो व्यक्ति बोलेंगे, दो व्यक्ति आए भारत में, एक बना प्रधानमंत्री और एक बना फाइनेंस मिनिस्टर, और इन दोनों ने ही डूबती हुई अर्थव्यवस्था को फिर से पटरी पर ला दिया। और ये थे भारत के प्रधानमंत्री पीवी नरसिम्हा राव और फाइनेंस मिनिस्टर मनमोहन सिंह। इन दोनों ने ही डूबती हुई अर्थव्यवस्था को खड़ा कर दिया। और यहां पर आई चौथी औद्योगिक नीति, जिसे बोला जाता है 1991 की औद्योगिक नीति। ठीक, और इस औद्योगिक नीति का सबसे इंपॉर्टेंट काम यह था कि यहां पर तीन नीतियां अपनाई गई थी, और तीन नीतियां में एक था आपका क्या चीज, एल पी जी। एल मतलब होता है लिबराइजेशन, मतलब उदारीकरण, पी मतलब होता है प्राइवेटाइजेशन, निजीकरण, और जी मतलब होता है वैश्वीकरण, मतलब ग्लोबलाइजेशन। ठीक है ना। तो एलपीजी की नीति अपनाई गई और इस एलपीजी नीति ने डूबती हुई अर्थव्यवस्था को खड़ा कर दिया। इस नीति के तहत सबसे पहले उदारीकरण की नीति अपनाई गई, और इस उदारीकरण की नीति में क्या किया गया, जैसे मैंने आपको बताया था कि जब हमारी दूसरी औद्योगिक नीति आई थी तो यहाँ पर हमने लाइसेंस सिस्टम स्टार्ट किया, और लाइसेंस सिस्टम जब स्टार्ट किया था तो हमने क्या किया था कि विदेशी निवेश को भी बोला था करने के लिए, मतलब वो भी आकर के भारत में निवेश करे और उद्योग लगाए, बट उनके निवेश करने का, इन्वेस्टमेंट करने का जो तरीका था, जो नियम बनाया गया था, वो बहुत हार्ड था, मतलब इतना कठोर था कि लोग बिजनेस करना ही नहीं चाह रहे थे। इससे अच्छा ये है कि यार रहने दो, बिजनेस ही नहीं करते हैं। ठीक, बट यहाँ पर जब लिबराइजेशन, उदारीकरण की नीति अपनाई गई तो यहाँ पर लाइसेंस प्रोसेस को सरल किया गया, कई उद्योगों से लाइसेंस सिस्टम को हटाया गया, केवल पांच उद्योगों के लिए लाइसेंस कंपलसरी किया गया कि अगर उनको ये पांच इंडस्ट्री स्थापित करनी है तो उनको लाइसेंस देना कंपलसरी किया गया। पहला था आपका अल्कोहलिक, दूसरा था आपका ज्वलनशील पदार्थ के लिए, तीसरा था विस्फोटक पदार्थ के लिए, चौथा था आपका रासायनिक केमिकल्स के लिए, और पांचवा था आपका इलेक्ट्रॉनिक्स, इलेक्ट्रॉनिक्स प्रोडक्ट्स के लिए। तो पांच उद्योगों के लिए लाइसेंस कंपलसरी किया गया, ठीक, और लाइसेंस प्रोसेस को सरल किया गया, ठीक है ना। यहां तक आते आते यहां तक आते आते प्रोसेस को एकदम समाप्त ही बोल सकते हैं अपन कि लाइसेंस प्रक्रिया को समाप्त ही कर दिया, ये बोला जा सकता है। बट लाइसेंस प्रोसेस समाप्त नहीं हुआ था, उसको इजी कर दिया गया था। और पांच के लिए तो कंपलसरी था, और ये कंपलसरी भी जो पांच के लिए था ये भी इजी प्रोसेस था, बस ये था कि आपको लेना अनिवार्य है। तो पांच उद्योगों के लिए लाइसेंस कंपलसरी किया गया। पहला एक बार फिर से रिपीट कर रहा हूं, पहला आपका अल्कोहलिक, अल्कोहल तंबाकू के उत्पाद, दूसरा ज्वलनशील पदार्थ, तीसरा विस्फोटक, चौथा आपका केमिकल्स रासायनिक और पांचवा इलेक्ट्रॉनिक्स। तो ये पांच उद्योगों के लिए लाइसेंस कंपलसरी किया गया। ठीक, ये था आपका उदारीकरण। दूसरा आपका आता है निजीकरण। तो निजीकरण जो था प्राइवेटाइजेशन था, मैंने आपको शुरू में बताया था कि सत्रह उद्योग सरकार अपने नियंत्रण में रखी थी। तो यहां पर क्या किया गया कि 1991 में तीन उद्योगों को छोड़ करके बाकी सभी उद्योग प्राइवेट कर दिए गए। ठीक, एक था आपका रेलवे, एक था परमाणु उद्योग और एक था परमाणु उद्योग के लिए उत्पादित सामान। ये तीन उद्योगों को क्या किया गया, सरकार के लिए छोड़ करके बाकी सब प्राइवेट कर दिया गया। ये 1991 की बात है। मगर आपसे अगर एट द प्रेजेंट पूछा कि वर्तमान में कितने उद्योग सरकार के नियंत्रण में है, तो आंसर सिर्फ दो है, एक रेलवे और एक परमाणु। और जो परमाणु उद्योग के लिए प्रोडक्ट था ना, सामान के लिए उद्योग, उसको भी इसमें इंक्लूड कर दिया गया। तो एक रेलवे और एक परमाणु उद्योग, ठीक है ना, ये दो ही केवल अब सरकार के नियंत्रण में है। तो वर्तमान में दो को छोड़ करके बाकी सबका प्राइवेटाइजेशन कर दिया गया। मतलब ये किया गया कि कुछ कंपनियों को पब्लिक सेक्टर कंपनी बनाया गया। पब्लिक सेक्टर कंपनी उस कंपनी को कहते हैं जिसमें सरकार का और निजी क्षेत्र का दोनों का हिस्सा होता है। बट ये कितना परसेंट होगा ये सरकार डिसाइड करती है। ठीक, ओके, कहीं कहीं पर किसी किसी उद्योग की सरकार मालिक होती है, ठीक, मतलब मालिकाना हक सरकार के पास होता है, और किसी किसी क्षेत्र में प्राइवेट सेक्टर मालिकाना हक में होती है और वहां पर मालिक कौन होता है, गवर्नमेंट, प्राइवेट सेक्टर वाले होते हैं। जैसे छत्तीसगढ़ का कोरबा में है आपका बालको एल्युमिनियम प्लांट, ठीक, ये बालको बालको एल्युमिनियम प्लांट जो है ये आपका वेदांता ग्रुप ने के अनिल अग्रवाल ने खरीदा। इक्यावन परसेंट हिस्सा अनिल अग्रवाल का है और फोर्टी नाइन परसेंट हिस्सा गवर्नमेंट का है। ठीक, मतलब मालिकाना हक किसके पास हो गया, अनिल अग्रवाल के पास हो गया। ओके, ठीक, क्लियर। तो कुछ उद्योगों को पब्लिक सेक्टर कंपनी में कन्वर्ट कर दिया गया और कुछ उद्योग, मतलब दो उद्योगों को छोड़ करके बाकी सब इसी सेक्टर में आ गए। तो ये था उनका निजीकरण। सबसे इंपॉर्टेंट काम जिसने अर्थव्यवस्था को रियल में ही बूम कर दिया, और वो था ग्लोबलाइजेशन, या उसी को बोलते हैं वैश्वीकरण। वैश्वीकरण का अर्थ होता है मुक्त बाजार, फ्री मार्केट, मतलब सबके लिए बाजार क्या कर दिया गया, खोल दिया गया। बोला गया कि आओ, खुला दरबार है, जैसे माता का दरबार होता है ना खुला, जो भक्त चाहे वो एंट्री कर सकता है।
वैसे ही भारत के बाजार को खुला दरबार कर दिया गया कि आइए आप पैसा इन्वेस्टमेंट कीजिए, इंडस्ट्रीज लगाओ, पैसा कमाओ और हमारे यहाँ भी पैसा कमाओ, हमको भी पैसा दो। तो वही था आपका ग्लोबलाइजेशन, या इसी को बोलते हैं वैश्वीकरण। और यही ग्लोबलाइजेशन या वैश्वीकरण जिसको हम लोग एक लाइन में बोलते हैं मुक्त बाजार या फ्री मार्केट, इसी को ही कहा जाता है F D I, foreign direct investment. तो भारत में वास्तविक रूप से एफडीआई की शुरुआत हो गई। एफडीआई जो था यही कहलाता है ग्लोबलाइजेशन या वैश्वीकरण, जिसके तहत किसी विदेशी कंपनी या विदेशी नागरिक को भारत में इन्वेस्टमेंट करने की, डायरेक्ट रूप से इन्वेस्टमेंट करने की परमिशन मिली। डायरेक्ट रूप से कहने का मतलब था, जैसे मैंने कहा था कि उद्योग स्थापित करना है तो आपको क्या लेना पड़ेगा, लाइसेंस, और लाइसेंस का प्रोसेस बहुत हार्ड था। तो यहाँ पर विदेशियों के लिए भी लाइसेंस के प्रोसेस को सरल किया गया, और जब सरल किया गया तो खुला, एकदम खुले रूप से क्या करने लगे, भारत में भी इन्वेस्टमेंट करने लग गए। ठीक, आपके सिलेबस में एफडीआई है, एक अलग से टॉपिक है, उसको जब मैं अलग वीडियो लेकर के आऊंगा, अलग बार जब क्लास लूंगा तो आपको उसको अलग से उसमें उसको डिटेल में पढ़ाऊंगा मैं। अभी बस इतना याद रखिए कि वैश्वीकरण मतलब होता है आपका एफडीआई, क्लियर, मुक्त बाजार। खाली विदेशियों के लिए नहीं खोला गया ये, ये भारतीयों के लिए भी मुक्त कर दिया गया, क्योंकि यहाँ पर अगर भारतीयों को भी अपना उद्योग लगाना था तो उनको भी क्या करना पड़ता था, लाइसेंस लेना पड़ता था, वो भी बहुत प्रोसेस, बहुत हार्ड प्रोसेस से। ठीक, तो यहाँ पर भी क्या किया गया कि उनके लिए भी इस बाजार को खोला गया। तो उन्नीस सौ इक्यानवे की नीति जो थी, जिसको राव मनमोहन मॉडल भी बोलते हैं, यहाँ पर तीन नीतियां अपनाई गई, LPG, liberalisation, privatisation, globalisation. LPG gas होता है ना, बस वो याद रखो, उदारीकरण, निजीकरण, वैश्वीकरण। तो उदारीकरण के तहत लाइसेंस प्रोसेस सरल, <coughs> निजीकरण के तहत सरकार अपने हाथ में दो ठोक रखी, बाकी सब सबके लिए खोल दी, छोड़ दी, और उसके बाद वैश्वीकरण मतलब बाजार को ओपन कर दिया। तो तीन नीतियां ने, इन तीन नीतियों ने भारतीय अर्थव्यवस्था को जो पटरी से टोटरी उतर चुकी थी, एक्सीडेंट हो चुका था जिसका, जिस ट्रेन का, उसको फिर से बना करके पटरी पे लाई और चलाने लग गई। और आज उद्योग जो है वो बहुत ही तेजी से, इंडस्ट्री सेक्टर जो है बहुत तेजी से आगे बढ़ रहा है भारत का। ठीक, नई नई चीजें बन रही हैं, ठीक, इसके लिए समय समय पर नियम कानून बनाए जा रहे हैं। क्लियर? तो ये आपको था औद्योगिक नीति, ठीक, जिसमें पहली 48, दूसरी 56, तीसरी 77 और चौथी 91, एक बीच में आई थी 80, 80 वाली भी, बट वहां पर केवल एक विचार किया गया था, तो उसको औद्योगिक नीति में काउंट नहीं करते।
क्लियर? ठीक है, तो ये था आपकी औद्योगिक नीति का टॉपिक जो आज क्या हुआ, क्लोज हुआ। ठीक है, क्लियर? ओके, नेक्स्ट क्लास में मैं आपको फिर से बहुत ही इजी वे में लेकर के आऊंगा। देखो क्वेश्चन जो होते हैं ना, हमें लगता है कि हमको बहुत ज्यादा डीप जाकर के पढ़ना चाहिए, ठीक नहीं। आपको पढ़ने का तरीका है ये है कि आप एक काम कीजिए कि आप पिछले एक दो साल का जो MPPSC प्री का एग्जाम हुआ है तो उसके क्वेश्चन को उठाइए, अनसॉल्व उठाइए उसका, और ये देखिए कि जैसे मैं आपको पढ़ा रहा हूँ औद्योगिक नीति, ठीक, तो आप ये देखिए कि औद्योगिक नीति से पिछले एक दो साल में क्या क्वेश्चन आया है प्री में, ठीक, ओके। और आज जो मैं आपको पढ़ाया हूँ ये देखो कि हाँ, जो हम आज देखे हैं, जो आज हम पढ़े हैं, उस लेवल पर क्वेश्चन आया है कि नहीं आया है। अगर उस लेवल पर क्वेश्चन आया है मतलब आपने स्टडी सही की है, और अगर नहीं आया है तो आप मुझे कमेंट्स कीजिए, मुझे बताइए, ताकि मैं आपके उस डाउट को क्लियर कर सकूं। तो ये होता है तैयारी करने का आसान तरीका। खाली किताब लेके बैठने से, ठीक, ओके, स्टडी नहीं होती, याद रखिए, ठीक। ये कभी मत सोचो कि वो हमारा सीनियर है, पांच साल से तैयारी कर रहा है, दस साल से तैयारी कर रहा है, तो सीनियर वो है नहीं, सीनियर हमने उसको बनाया है, ठीक, क्योंकि वो पांच साल से पढ़ रहा है तो सीनियर हो गया, तो क्यों पढ़ रहा है पांच साल से, एक साल में पढ़ करके पोस्ट लेके चल देता। तो सीनियर जैसी कोई चीज नहीं होती है, ठीक, ओके। मैंने बोला ना कि हमारा माइंड जो है वो पढ़ने में ज्यादा मतलब पढ़ने में कम और दूसरों के बारे में ज्यादा सोच रहा है। तो दूसरों की स्टडी को देखना छोड़ो, दूसरे क्या पढ़ रहे हैं उसको छोड़ो, ठीक। याद रखो एक कहावत है, मतलब एक व्यक्ति ने बहुत अच्छी बात कही थी, उसने कहा था कि अगर तुम्हारा जन्म, अगर तुम्हारा जन्म गरीब घर में हुआ या अगर तुम्हारे पिता गरीब है तो तुम्हारी बदकिस्मती है, और अगर तुम्हारा ससुर गरीब है तो तुम पे लानत है। और सही बात भी है कि अगर मेरा जन्म गरीब घर में हुआ है, मेरे पापा गरीब है, तो मेरी बदकिस्मती थी कि मैं गरीब घर में जन्म लिया, मगर इसका मतलब ये नहीं है कि मैं शादी भी गरीब घर में करूं। वो मेरे हाथ में है ना कि मैं अपनी किस्मत को, जो मैं गरीबी में था, उससे उठा करके ऊपर ले जा सकता हूं। तो मैं अपने आप पे फोकस करूंगा, अपने आप पे वर्क करूंगा और ये देखूंगा कि मुझे डेवलप करना है, मुझे अपने आप को बड़ा करना है, तभी मैं अपने आप को बड़ा कर पाऊंगा। अगर मैं ये सोच लूंगा, मैं अपनी मेंटलिटी में बैठा लूंगा कि अरे मेरे पापा तो गरीब हैं तो मैं भी अपना जीवन गरीबी में ही गुजारूंगा, शादी भी गरीब लड़की से करूंगा, तब तो फिर आपको जीने क्या, तब तो फिर कोई मतलब ही नहीं है। मगर अगर मैं ये सोच लिया कि नहीं, मेरा जन्म भले गरीब घर में हुआ है, मेरे पापा भले गरीब है, मगर मैं गरीबी में नहीं रहूंगा, तो जब मैं ये चीज सोच लिया तो मैं उसके लिए वर्क करूंगा और अपने आप को खुद के लिए वर्क करूंगा, अपने परिवार के लिए वर्क करूंगा और उनको गरीबी से बाहर निकालूंगा, ताकि जब शादी हो तो अमीर घर से हो।
तो वही बात है कि आप अपने आप पे वर्क कीजिए, आप अपने आप को देखिए कि आप अभी कहां पर खड़े हैं और उसके बाद आप स्टडी कीजिए। और सबसे आसान तरीका है रियल में आप दो साल का पेपर उठाइए, एक टॉपिक अगर आप पढ़ रहे हैं, देख रहे हैं, तो उससे रिलेटेड क्वेश्चन देखिए कि हाँ उससे क्वेश्चन आया है कि नहीं, और अगर वो क्वेश्चन आया है, उस लेवल पर आया है, तो आपकी स्टडी सही तरीके से है। और अगर ज्यादा डीप गया है तो आप मुझे बताइए, कमेंट्स कीजिए, हम आपके सॉल्यूशन, हम आपके प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे। ठीक है, तो इस बात को ध्यान रखो, खुद पे वर्क करो और अच्छे से स्टडी कीजिए। क्लियर? नेक्स्ट क्लास में फिर से एक नई टॉपिक लेकर के आऊंगा, ठीक है, ओके, और उसके बारे में हम चर्चा करेंगे। क्लियर? चलिए नमस्कार और आपका दिन शुभ हो। Thank you so much.